दोस्तों, आशा अपने कमरे में सो रही थी। अब रात के लगभग दो बजे के करीब उसका दरवाज़ा कोई खटखटाता है तो आशा को ये लगता है कि शायद उसके ससुर ही होंगे, क्योंकि उन दोनों के अलावा उस घर में और कोई भी नहीं था। दोस्तों, अब जो आशा थी डरते हुए दरवाज़ा को खोलती है तो उसका ससुर बाहर में था। अब दरवाज़ा जैसे ही खुलता है उसके ससुर आशा को कस के जकड़ लेते हैं। दोस्तों, अब जो आशा थी वो अपने ससुर से पूछती है कि अरे ससुर जी क्या हुआ? तब जाकर उसके ससुर कहते हैं कि बहू दरअसल मैं बाथरूम गया था और वहाँ पर मैं फिसलकर गिर गया हूँ, मेरे कमर में बहुत चोट आई है और मैं ढंग से चल भी नहीं पा रहा हूँ, तुम मेरे कमर में मालिश कर दो। दोस्तों, अब जो आशा थी अपने ससुर को अपने बिस्तर पर लेटाती है और चली जाती है ससुर के कमरे में तेल लाने के लिए। अब तेल लेकर आती है और फिर ससुर के कमर की मालिश शुरू कर देती है। लेकिन दोस्तों, उस कमरे में उस रात जो होता है जिसे जानने के बाद आपके भी पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं पूरी कहानी इस वीडियो में। पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरा हौसला बढ़ता रहे। दोस्तों, मेरा नाम है तबस्सुम खातून और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, एक व्यक्ति होता है उदय कुमार। उदय कुमार की शादी को लगभग 10 साल गुजर चुके थे, लेकिन दोस्तों 10 सालों में भी उसकी बीवी को कोई बच्चा नहीं होता है। अब दोनों मियाँ बीवी बहुत परेशान थे क्योंकि बच्चा हो ही नहीं रहा था और आस पड़ोस के सभी लोग ताना मारते थे, रिश्तेदार ताना मारते थे, तरह तरह की बातें किया करते थे। दोस्तों, लोगों के तानों से दोनों मियाँ बीवी बहुत परेशान हो गए थे। वो दोनों बहुत सारे डॉक्टर से मिलते हैं, एक्सपर्ट बड़े बड़े डॉक्टर से मिलते हैं, ट्रीटमेंट करवाते हैं, लेकिन दोस्तों कोई असर नहीं होता है। जब इन सब चीज़ों से हार जाते हैं तो वो लोग बहुत सारे मंदिरों में जाते हैं, दरगाह में जाते हैं, मिन्नतें करते हैं, यहाँ तक कि बाबाओं के पास भी जाते हैं झाड़ फूक कराने के लिए। लेकिन दोस्तों हर चीज़ से वो लोग जब थक जाते हैं तो एकदम मायूस हो जाते हैं। अब वो दोनों उम्मीद ही छोड़ देते हैं कि उन दोनों को कभी बच्चे का सुख भी मिलेगा। अब इसी तरह से उन दोनों की ज़िंदगी आगे की ओर गुजरने लगती है। दोस्तों, उन दोनों के पास ना तो पैसों की कमी थी, ना ही धन दौलत की कमी थी, घर भी बहुत बड़ा था, लेकिन बस बच्चे के सुख से वंचित थे। अब इसी तरह से धीरे धीरे वक्त गुजरने लगती है। एक दिन अचानक से उदय की बीवी की तबीयत खराब हो जाती है। अब जब तबीयत खराब होती है तो उदय काफ़ी परेशान हो जाता है और अपनी बीवी को तुरंत हॉस्पिटल लेकर जाता है। दोस्तों, जब हॉस्पिटल लेकर जाता है और वहाँ पर चेकअप करवाते हैं तो पता चलता है कि उदय की बीवी प्रेग्नेंट है, वो माँ बनने वाली है। दोस्तों, जब उदय यह खबर सुनता है तो उसकी खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं होता है। वो उसी वक्त बाहर जाता है, मिठाइयाँ खरीद के लाता है और पूरे हॉस्पिटल में पहले मिठाई बंटवाता है। उसके बाद अपनी बीवी को लेकर घर आता है। घर आने के बाद वो पूरे आस पड़ोस के लोगों को भी मिठाई बंटवाता है और सभी को कहता है कि मैं अब बाप बनने वाला हूँ।
दोस्तों, इस खबर से उदय के घर में फिर से बहुत सालों के बाद खुशियाँ आई थी। अब दोनों मियाँ बीबी बहुत खुश थे। इसी तरह से ज़िंदगी धीरे धीरे आगे की ओर बढ़ रही थी। दोस्तों धीरे धीरे लगभग उदय की बीवी को नौ महीने का समय पूरा हो जाता है और एक दिन उसको अचानक से दर्द उठता है तो उदय अपनी बीवी को लेकर हॉस्पिटल चला जाता है। दोस्तों, ठीक उसके दो तीन घंटे के बाद ही उदय की बीवी एक बेटी को जन्म देती है। दोस्तों, बेटी के जन्म के बाद उदय अपनी बीवी को घर लेकर आता है तो पूरे गांव वालों को, पूरे आस पड़ोस के लोगों को बहुत बड़ा पार्टी देता है। वो पार्टी इतना बड़ा था कि जैसे किसी की शादी का रिसेप्शन हो, इतना बड़ा पार्टी होता है। बहुत ही दूर दूर से मेहमान आते हैं और सभी लोग मुबारकबाद देते हैं। उदय की खुशियों का कोई ठिकाना ही नहीं था। दोस्तों, अब इसी तरह से धीरे धीरे वक्त गुजरने लगता है। उधर जो उदय की बेटी थी, जिसका नाम उन्होंने आशा रखा था, आशा भी धीरे धीरे बड़ी हो रही थी। लगभग धीरे धीरे वो आठ साल की हो जाती है और इन आठ सालों में उसके घर का जो माहौल था वो बहुत चेंज हो चुका था। लेकिन दोस्तों, एक दिन अचानक से जो उदय की बीवी थी उसको अटैक आता है। अब जब अटैक आता है तो वो लोग तुरंत उसे हॉस्पिटल लेकर जाते हैं, लेकिन दोस्तों रास्ते में ही उदय की बीवी की मौत हो जाती है। दोस्तों, अब बीवी की मौत की वजह से उदय सदमे में चला जाता है। अब उसे संभालने वाला भी कोई नहीं था। लगभग एक हफ्ते तक उदय के जितने रिश्तेदार थे वो उसके घर पर ही थे और उदय को समझाते हैं और कहते हैं कि जो होना था वो तो हो गया, तुम्हारी छोटी बेटी है, अब उसका ख्याल कौन रखेगा, अगर तुम इस तरह से टूट जाओगे तो तुम्हारी बेटी का क्या होगा। दोस्तों, अब धीरे धीरे उदय किसी तरह अपने आप को संभालता है और अपनी बीवी की तेरहवीं करता है। अब तेरहवीं होने के बाद जितने भी रिश्तेदार आए हुए थे दूर दूर से, सभी चले जाते हैं। अब जो उदय था अपनी बेटी के साथ उसी घर में रह रहा था और अपनी बेटी की परवरिश वो कर रहा था। दोस्तों, धीरे धीरे उदय की बीवी को मरे हुए लगभग एक साल का वक्त गुजर जाता है। अब जब एक साल का वक्त गुजरता है तो उदय को कहीं ना कहीं लगने लगता है कि उसे दूसरी शादी कर लेनी चाहिए, क्योंकि एक बेटी को माँ की सख्त ज़रूरत होती है। उसे बाप कितना ही सहारा दे दे, कितना ही अच्छे से परवरिश करे, लेकिन एक बेटी को माँ की ज़रूरत पड़ती ही है। दोस्तों, इस वजह से उदय दूसरी शादी करता है। दोस्तों, उदय जिस लड़की से शादी करता है दूसरी, दरअसल वो लड़की एकदम जवान और यंग होती है, लेकिन वो कैरेक्टर की सही नहीं होती है। उस लड़की का चरित्र अच्छा नहीं होता है और वो लड़की उदय से सिर्फ प्रॉपर्टी के लालच के लिए ही शादी करती है। दोस्तों, जब उदय की बीवी उस घर में आती है तो उदय यह सोचकर उसे लाता है कि वो उसकी बेटी का ख्याल रखेगी और उसे अच्छे से परवरिश देगी, लेकिन दोस्तों उसका बिल्कुल उल्टा होता है। उदय की जो दूसरी बीवी थी वो उसकी बेटी को ना तो अच्छे से देखभाल करती, ना ही उसके खाना पीना का ध्यान रखती और हर वक्त उसे डांटते रहा करती थी, हर वक्त घर का इधर का उधर का काम ही कराया करती थी। दोस्तों, इस बात से उदय भी काफ़ी परेशान हो गया था और उदय अपनी बीवी से कुछ नहीं कह पा रहा था। वो हमेशा उसे धमकी देती थी अनाप शनाप, इस वजह से उदय कुछ नहीं कह पाता था। अब इसी तरह से धीरे धीरे वक्त गुजरता है। अब जो उसकी बेटी थी आशा, वो कहीं ना कहीं अपनी माँ को बहुत याद करती थी। अपनी माँ को याद करके वो बहुत रोया करती थी।
दोस्तों धीरे धीरे वक्त काफ़ी तेज़ी से बढ़ता है और जो उसकी बेटी थी आशा, वो बड़ी हो जाती है। उसकी पढ़ाई लिखाई भी कंप्लीट हो जाती है। अब जब पढ़ाई लिखाई कंप्लीट हो जाती है तो उदय को लगता है कि उसकी बेटी की शादी कर देनी चाहिए, क्योंकि जो उदय था उसकी भी उम्र हो गई थी। अब उसे यह लगने लगता है कि पता नहीं कब मुझे क्या हो जाए तो मेरी बेटी का क्या होगा। इस वजह से वो अपनी बेटी के लिए लड़का देखना शुरू कर देता है। दोस्तों कई जगह उदय लड़का देखता है, लेकिन उदय को लड़का पसंद नहीं आता है, क्योंकि उदय चाहता था कि मेरी बेटी की शादी मैं ऐसे घर में करूं जहां परिवार कम हो, जहां मेरी बेटी को ज़्यादा काम ना करना पड़े और लड़का समझदार हो। दोस्तों कई जगह लड़का देखता है लेकिन उसे लड़का पसंद नहीं आता है। अब एक दिन अचानक से उसी गांव के दूसरे इलाके से कॉल आता है कि फलाने जगह में एक लड़का है, लड़का बहुत ही अच्छा है, और जो कॉल करता है वो उदय का दोस्त ही होता है। दोस्तों अब जो उदय था वो अगले ही दिन अपने दोस्त के साथ चला जाता है लड़का को देखने के लिए। दोस्तों जिस लड़के को उदय देखने के लिए जाता है अपनी बेटी के लिए, उस लड़के का नाम होता है मोहन। मोहन अपने माता पिता का इकलौता बेटा था और मोहन के परिवार में सिर्फ उसका पिता ही था, क्योंकि मोहन की माँ की मौत भी बहुत पहले ही हो चुकी थी। लेकिन दोस्तों जो मोहन का घर था वो बहुत बड़ा था और घर में प्रॉपर्टी की कमी नहीं थी, वो लोग भी बहुत ही मालदार थे। दोस्तों अब उदय वहीं पर अपनी बेटी का रिश्ता पक्का कर देता है और कहता है कि मुझे लड़का पसंद है, अब आप लोग आकर एक बार लड़की को देख लीजिए। दोस्तों अब उसके एक हफ्ते के बाद मोहन और मोहन के पिता जाते हैं लड़की को देखने के लिए। दोस्तों मोहन पहले ही नज़र में आशा को पसंद कर लेता है, क्योंकि आशा बेहद ही खूबसूरत थी। जब वहीं पर रिश्ता फाइनल हो जाती है तो फिर तीन महीने के बाद दोनों की शादी की तारीख रखी जाती है। दोस्तों अब इधर दोनों परिवार वाले शादी की तैयारियों में जुट जाते हैं। धीरे धीरे करके तीन महीने का समय नज़दीक आ जाता है और फिर बड़े ही धूमधाम से मोहन और आशा की शादी होती है। दोस्तों पूरे रीति रिवाजों के साथ शादी होने के बाद आशा विदा होकर अपने ससुराल चली जाती है। ससुराल जाने के बाद आशा को वहाँ पर सभी लोग बहुत ही लाड प्यार करते थे। ज़्यादातर जो आशा का ससुर था वो आशा को बहुत ही प्यार करते थे और अपनी बेटी की तरह इज्जत दिया करते थे। दोस्तों अब धीरे धीरे इसी तरह से वक्त गुजरने लगता है। आशा अपने ससुराल की पूरी जिम्मेदारी को उठा लेती है। अपने ससुर और पति को किसी चीज़ का मौका नहीं देती है बोलने के लिए, क्योंकि वो अपनी जिम्मेदारी को बाखूबी निभा रही थी। दोस्तों इसी तरह से वक्त आगे की ओर गुजरता है और उन दोनों की शादी को लगभग चार पाँच महीने का वक्त गुजर जाता है। दोस्तों अब एक दिन इसी बीच जो आशा का पति था वो किसी काम से अपना फोर व्हीलर निकालता है और चला जाता है शहर की ओर। दोस्तों उधर से लौटते वक्त जो आशा का पति था मोहन, उसकी सड़क दुर्घटना में मौत हो जाती है। दोस्तों जब इस मौत की खबर आशा को पता चलती है, उसका रो रो कर बहुत ही बुरा हाल हो जाता है।
दोस्तों, अब जो प्रशासन के लोग थे डेड बॉडी की पोस्टमार्टम करवा कर परिवार वालों को हैंडओवर करवा देते हैं। अब जो आशा के पिता थे अपने बेटे का अंतिम संस्कार करते हैं और उसी घर में रहने लगते हैं। लेकिन दोस्तों, जो आशा थी अब उसका बहुत बुरा हाल हो गया था, क्योंकि वो अपने पति के बगैर एक पल भी नहीं रहती थी। कहीं भी जाती थी अपने पति के साथ ही जाती थी। यहाँ तक कि वो चार दिनों के लिए मायके भी गई थी तो अपने पति को साथ ही लेकर गई थी और फिर पति के साथ ही लौटी थी। दोस्तों, अब जो आशा थी धीरे धीरे वो डिप्रेशन का शिकार होती जा रही थी, क्योंकि उस घर में उसके पति की बहुत सारी यादें उससे जुड़ी हुई थी। दोस्तों धीरे धीरे करके तेरहवीं खत्म हो जाती है। जैसे ही तेरहवीं खत्म होती है, अब आशा फैसला कर लेती है कि वो अपने मायके चली जाएगी, क्योंकि उसके पति के अलावा वहाँ पर और कौन था, उसका ससुर था, वो ससुर के साथ वहाँ कैसे रह सकती थी। इसलिए आशा डिसाइड करती है कि वो अपने मायके चली जाएगी और आशा अपना सारा सामान पैक करती है, मायके चली जाती है। अब वो मायके में ही रहने लगती है। लेकिन दोस्तों, आशा की जो सौतेली माँ थी वो वहाँ पर उसका जीना दुश्वार कर देती है। अब हर रोज़ आशा को वो परेशान करती थी, तरह तरह के ताने मारती थी, तरह तरह के बोली बोला करती थी। इस वजह से आशा बहुत परेशान हो जाती है। अब वहाँ भी उसका दम घुटने लगता है। लेकिन दोस्तों, अब आशा कर भी क्या सकती थी, वो कहाँ जा सकती थी? ससुराल नहीं जा सकती थी क्योंकि पति वहाँ है ही नहीं, वहाँ जाकर वो क्या करेगी। अब किसी तरह वो अपनी ज़िंदगी वहीं पर गुजारने लगती है। दोस्तों, कई बार आशा अपने पिता से अपनी सौतेली माँ की शिकायत भी करती है कि पिताजी, माँ मेरे साथ ऐसा ऐसा सलूक करती है, ऐसा व्यवहार करती है, आप उन्हें कुछ बोलते क्यों नहीं हैं? दोस्तों, जो आशा के पिता थे वो कहते हैं कि बेटा, मैं उसे क्या कह सकता हूँ, वो लड़की निहायती बदतमीज है, वो मेरी बात भी नहीं सुनती है। स्टार्टिंग में ही उसे मैंने बढ़ावा दे दिया, आज इसी का नतीजा है कि वो मेरी भी बात नहीं सुनती है। बेटा, तुम किसी तरह इस घर में एडजस्ट करो और उसकी बातों को बर्दाश्त करना सीखो। आशा के पिता इतना ही कहते हैं। दोस्तों, अब इसी तरह से धीरे धीरे वक्त गुजरने लगता है। लगभग आशा को अपने मायके आए हुए छः महीने का वक्त गुजर जाता है। दोस्तों, इन छः महीनों में जो आशा का ससुर था, एक दिन अचानक से आशा के घर आ जाता है। दोस्तों, अब जब अचानक से आशा का ससुर उसके घर आता है तो आशा देखकर एकदम से चौंक जाती है। आशा के पिता भी घर पे ही होते हैं। अब आशा के पिता और उसके ससुर बैठकर बातचीत करते हैं। आशा चली जाती है किचन में नाश्ता पानी तैयार करने के लिए। अब नाश्ता पानी लाकर वहाँ पर देती है। उसके बाद जो आशा के ससुर थे वो आशा के पिता से कहते हैं कि देखिए समधी जी, आपको तो पता ही है कि मेरा बेटा अब इस दुनिया में नहीं है, मैं उस घर में अकेले रहता हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि अब मेरी बहू को मुझे वहाँ ले जाना चाहिए, क्योंकि जो मेरा प्रॉपर्टी है, मेरी इतनी ज़मीन जायदाद है, उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? उसका वारिस अब मेरी सिर्फ इकलौती बहू है और वो सब उसी का होने वाला है। मैं उस घर में अकेले नहीं रह पाता हूँ, उस घर में मुझे घुटन महसूस होती है, कोई मुझसे बात करने वाला नहीं है, कोई मुझे एक गिलास पानी देने वाला नहीं है। तो इसलिए मैं यहाँ पर आया हूँ कि मैं अपनी बहू को ले जाऊँ और मेरी बहू वहीं पर रहेगी मेरे साथ।
दोस्तों, जब यह बात आशा के पिता सुनते हैं तो उनको थोड़ा अजीब लगता है। वो इस बात के लिए मना करते हैं, लेकिन वहीं पर आशा की माँ भी बैठी होती है, आशा की सौतेली माँ। अब वो कहने लगती है कि हाँ, ये तो बहुत अच्छी बात है, आशा अपने ससुराल चली जाएगी, वहीं पर रहेगी, ये तो बहुत अच्छी बात है, आप ले जा सकते हैं। दोस्तों, अब इस बात को लेकर आशा के पिता और उसकी माँ में बहस होने लगती है। अब कहीं ना कहीं आशा के पिता बहस में हार जाते हैं और हार दार कर कहते हैं कि ठीक है, अगर आप चाहते हैं तो आप मेरी बेटी को ले जा सकते हैं। दोस्तों, अब जो आशा थी अपना सामान वगैरह पैक करती है और अपने ससुर के साथ चली जाती है अपने ससुराल। दोस्तों, अब आशा अपने ससुर के साथ अपने ससुराल पहुंच जाती है। अब ससुराल पहुंचने के बाद आशा अपने कमरे में चली जाती है, ड्रेस चेंज करने लगती है। दोस्तों, उसी दौरान आशा का ससुर उसे आवाज़ देता है और कहता है कि बहू जाकर एक कप चाय बना ले आओ। दोस्तों, आशा आवाज़ देती है और कहती है कि जी मैं अभी बनाकर लाती हूँ, और आशा चली जाती है किचन में चाय बनाने के लिए। अब अपने ससुर को चाय बनाकर देती है, फिर घर के काम काज में वो लग जाती है। दोस्तों, अब इसी तरह से धीरे धीरे लगभग छः महीने का वक्त गुजर जाता है। छः महीने हो चुके थे आशा को अपने ससुराल गए हुए। दोस्तों, एक दिन रात के वक्त आशा अपने कमरे में सोई हुई थी। लगभग रात के दो बज रहे थे। अब अचानक से आशा के कमरे का दरवाज़ा कोई खटखटाता है। अब आशा को लगता है कि उसके ससुर ही होंगे, क्योंकि उस घर में उन दोनों के अलावा और कोई नहीं था। लेकिन दोस्तों, आशा बहुत डर रही थी कि पता नहीं इतने रात को ससुर जी मेरे कमरे के बाहर क्यों हैं। दोस्तों, अब डरते हुए आशा दरवाजे को खोलती है तो जो उसका ससुर था आशा को कस के पकड़ लेता है। दोस्तों, और कहने लगता है कि बहू मैं बाथरूम गया था, लेकिन वहाँ पर मैं फिसल कर गिर गया हूँ और मेरे कमर में बहुत चोट आई है, बेटा तुम मेरे कमर को मालिश कर दो। दोस्तों, अब जो आशा थी अपने ससुर को अपने बिस्तर पर लिटाती है और चली जाती है अपने ससुर के कमरे में तेल लेने के लिए। वहाँ से तेल लेकर आती है और फिर अपने ससुर के कमर को वो मालिश करने लगती है। दोस्तों, अब मालिश करने के दौरान आशा मन में ये सोचने लगती है कि शायद मेरे पति की शादी कम उम्र में ही मेरे ससुर करवाए होंगे और कम उम्र में ही उनकी मौत हो गई है, क्योंकि मेरे ससुर तो बहुत ही हट्टे खट्टे हैं। और दोस्तों, इसी तरह के ना जाने क्या क्या वो अपने मन में सोच रही थी। अब धीरे धीरे करके काफ़ी वक्त हो जाता है, उसके जो ससुर है वहीं पर उसके बिस्तर पर लेट जाते हैं। दोस्तों, अब उसके बाद आशा अपने ससुर से कहती है कि पापा आप यहाँ पर सो जाइए, मैं जाकर बाहर सोफे पर सो जाती हूँ। लेकिन दोस्तों, जो आशा का ससुर था वो कहते हैं कि नहीं बेटा, तुम बाहर मत सो, तुम इसी कमरे में सो, क्योंकि मुझे फिर से बाथरूम जाना पड़ेगा, कुछ करना पड़ेगा तो फिर तुम्हारी मदद की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि मैं हिल डुल भी नहीं पा रहा हूँ। दोस्तों, अब जो आशा थी डरते हुए उसी कमरे में नीचे बिस्तर करती है और सो जाती है। दोस्तों, आशा बिस्तर करके नीचे तो सो जाती है, लेकिन उसको नींद नहीं आ रही थी और उधर जो उसके ससुर थे उसको भी नींद नहीं आ रही थी। दोस्तों, जो आशा के ससुर थे वो अपनी बहू से बातें करते हैं और कहते हैं कि बहू, मैं तुमसे एक बात कहना चाहता हूँ। अब जो आशा थी वो कहती है कि हाँ कहिए, क्या बात कहना चाहते हैं। तब जाकर आशा के ससुर कहते हैं कि देखो बहू, तुम भी अकेली हो और मैं भी अकेला हूँ, मेरी भी बीवी नहीं है और तुम्हारा भी पति नहीं है, इस घर में हम दोनों अकेले हैं। लेकिन इस तरह से अगर हम दोनों इस घर में रहेंगे तो लोग तरह तरह की बातें करेंगे कि इस ससुर और बहू के बीच का पता नहीं रिश्ता क्या होगा, घर में तो इन दोनों के अलावा कोई है नहीं, ना जाने क्या क्या करते होंगे। और लोग इस तरह की बातें बाहर कर रहे हैं क्योंकि तरह तरह के लोग तरह तरह की बातें कर रहे हैं, तरह तरह से ताने मार रहे हैं। जब भी मैं बाहर जाता हूँ तो लोग इसी तरह के ताने मारते हैं। मेरे कुछ दोस्त हैं वो तो हंसी मजाक में ही कह देते हैं इस तरह की गंदी बातें कि आपका तो ज़रूर आपकी बहू के साथ कुछ होगा, और कुछ लोग तो ऐसे ही ताना मारते हैं। तो बेटा यह बात मुझे ठीक नहीं लगता है और इस बात से मैं बहुत परेशान हो गया हूँ, इसीलिए मैंने एक फ़ैसला किया है। दोस्तों अब जो आशा थी वो एकदम से डर जाती है और वो कहीं ना कहीं उसी ओर जा रही थी जो आशा को शक था। अब जो आशा थी वो कहती है कि तो आपने क्या फ़ैसला लिया है। तब जाकर आशा के ससुर कहते हैं कि देखो बहू, मैं चाहता हूँ कि तुम मुझसे शादी कर लो और फिर शादी के बाद इस घर में रहो तो कोई दिक्कत नहीं होगी, हम दोनों को एक दूसरे का सहारा मिल जाएगा, हर सुख दुख में हम दोनों एक साथ रहेंगे। दोस्तों जब यह बात आशा सुनती है तो उसके तो पैरों तले ज़मीन ही खिसक जाती है और वो सोच में पड़ जाती है कि जिस इंसान को मैं अपने पिता के समान मानती हूँ, अपने पिता की तरह इज्जत करती हूँ, उस इंसान से मैं शादी कैसे कर सकती हूँ। दोस्तों वहाँ पर आशा अपने ससुर को कोई जवाब नहीं देती है। अब इसी तरह से धीरे धीरे सुबह का वक्त हो जाता है। अब सारा दिन आशा इसी बात को लेकर सोचते रहती है कि आखिर ससुर जी ने ऐसा क्यों किया, ऐसा क्यों कहा मुझे और इस तरह का फैसला क्यों लिया। दोस्तों इस तरह से लगभग एक हफ्ते का वक्त गुजर जाता है। आशा अपने ससुर को इस टॉपिक पर कोई जवाब ही नहीं देती है। दोस्तों अब इसी तरह से धीरे धीरे एक हफ्ते का समय और गुजर जाता है। अब एक हफ्ते के बाद एक दिन आशा का ससुर फिर से आशा से पूछता है कि बहू, जो बातें मैंने तुमसे कही थी उसका तुमने कोई जवाब नहीं दिया, तुमने क्या फैसला लिया है बता दो। दोस्तों उसके बाद आशा अपने ससुर से कहती है कि ससुर जी जो आप कह रहे हैं वो भी बिल्कुल सही है, क्योंकि ये बात सही है कि हम दोनों इस घर में अकेले ही रहते हैं और हमारे अलावा कोई नहीं है। लोग तरह तरह की बातें करेंगे ही, क्योंकि मेरा इस घर में आए हुए लगभग सात महीने हो गए हैं और मैं भी सुन चुकी हूँ लोग तरह तरह की बातें आपको कह रहे हैं, मेरे ऊपर लांछन लगा रहे हैं। तो देखिए ससुर जी, भलाई इसी में है कि हम दोनों शादी कर लेते हैं। दोस्तों जब बहू राजी हो जाती है शादी के लिए तो ससुर बहुत खुश होता है और उसी वक्त जाता है गांव के एक छोटे से मंदिर में। वहां जाकर वो पुजारी जी से बातें करता है और सारी बात बताता है, घर की कंडीशन बताता है। दोस्तों जब पहले पुजारी जी बातें सुनते हैं तो थोड़ा उनको अटपटा लगता है कि ऐसा कैसे हो सकता है। ससुर और बहू का रिश्ता बहुत ही पवित्र रिश्ता है। हालांकि हर रिश्ते की अलग-अलग मान्यता है और सभी रिश्ते में पवित्रता है, लेकिन एक ससुर और बहू एक दूसरे से शादी कैसे कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों जो आशा के ससुर थे जब पूरी कंडीशन बताते हैं घर के तो पुजारी जी मान जाते हैं और कहते हैं कि ठीक है, एक हफ्ते के बाद आप दोनों की शादी इसी मंदिर में करवाएंगे, आप दोनों आ जाइएगा।
दोस्तों, अब इसी तरह से धीरे धीरे एक हफ्ते का वक्त गुजरता है और जो आशा थी तैयार होकर अपने ससुर के साथ चली जाती है उसी मंदिर में और उसी मंदिर में जाकर अपने ससुर से शादी कर लेती है। दोस्तों, जब बहू और ससुर शादी करके मंदिर से घर लौट रहे थे तो गांव के सभी लोग जब दोनों को दूल्हे और दुल्हन के जोड़ों में देखते हैं तो दंग रह जाते हैं और सभी लोगों के मन में यह बेचैनी पैदा हो जाती है कि आखिर इन दोनों ने क्या किया। अब पूरे गांव में यह खबर फैल जाती है आग की तरह कि फलाने ने अपनी बहू के साथ शादी कर ली है। दोस्तों, अब यह बात उस गांव में ट्रेंडिंग टॉपिक बन जाती है। सभी के जुबान पे सिर्फ यही बात थी कि एक ससुर ने एक बहू से शादी कर ली है। दोस्तों, अब इसी तरह से धीरे धीरे शाम का वक्त हो जाता है। अब शाम के वक्त उस गांव के जितने भी मुखिया के मेंबर थे सभी लोग आते हैं आशा के घर में और आशा के ससुर से बातचीत करते हैं और कहते हैं कि आपने ये क्यों किया, अपनी ही बहू से शादी करके आपने समाज को गलत मैसेज दिया है, इस तरह से गलत मैसेज समाज में फैल रही है। दोस्तों, अब जो आशा के ससुर थे वो अपनी सारी कंडीशन बताते हैं, सारी बात बताते हैं। अब पूरी बात सुनने के बाद जो मुखिया लोग थे वो भी कुछ नहीं कह पाते हैं, सभी की अपनी अपनी मर्जी है। अब वो लोग भी वहाँ से अपने घर चले जाते हैं और वो दोनों अपनी ज़िंदगी हंसी खुशी गुजारने लगते हैं। लेकिन दोस्तों, आए दिन गांव के लोग तरह तरह के ताने मारने फिर से शुरू कर दिए थे। जब वो दोनों बहू और ससुर की तरह थे तभी लोग ताना मारा करते थे और जब वो दोनों मियाँ बीवी बन गए तभी लोग तरह तरह के ताना मारना शुरू कर देते हैं। लेकिन दोस्तों, इन सब बातों से उन दोनों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो दोनों अपनी ज़िंदगी में बेहद खुश थे। तो दोस्तों, ये रही पूरी कहानी आप लोग के सामने। दोस्तों, इस कहानी में बहू और ससुर ने एक दूसरे से शादी करने का जो फैसला लिया और एक दूसरे से शादी किया, क्या उन दोनों ने यह सही किया या गलत किया? आप सभी अपना अपना राय कमेंट में ज़रूर दीजिए। दोस्तों, मेरे पिछले वीडियोस में जितने भी लोग कमेंट किए हैं उनके नाम कुछ इस प्रकार से हैं। गोलू एम बाबू जौनपुर उत्तर प्रदेश से, बादशाह भाई महाराष्ट्र से, मोहम्मद यासीन लाहौर पाकिस्तान से, असलम साद गोपालगंज बिहार से, पूना लाल कुमार पत्नी किरण कुमारी वैशाली बिहार से, सागिर शेख राज कोलकाता, फरीद अहमद सऊदी अरब से, श्याम प्रकाश कुशवाहा पत्नी सुमन कुशवाहा इटावा उत्तर प्रदेश से, मुकेश कुमार भागलपुर बिहार से, सरफराज अंसारी दिल्ली से, मुकेश कुमार रजक नई दिल्ली से, मास्टर शरीफ नगीना टेलर वजीराबाद दिल्ली से, इम्तियाज शेख रायबरेली से, नूरुल हुदा गोरखपुर से, रहमत अंसारी गुरुग्राम से, सरताज अली चंदौसी से, मोहम्मद मोहसिन फैजाबाद से, अबू सैफ अंसारी आयुब अंसारी उत्तर प्रदेश से। दोस्तों, अगर आप लोग भी अपना नाम मेरी वीडियोस में सुनना चाहते हैं तो अपना नाम और अपने राज्य का नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें ताकि मैं अपनी अगली वीडियो में आप सभी का नाम ले सकूं। दोस्तों, मिलते हैं फिर एक नई कहानी के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।